नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे ओमान डी ट्वेंटी के आज के दिन के दूसरे सीरीज़ का दोस्तों चौथा मुकाबला है, जो यहाँ पे खेला जाएगा team D A T versus team B O B के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों टीम्स ने लास्ट मैच में कैसा परफॉर्म किया था और उनके प्लेयर्स के स्टैट्स क्या हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोग स्मॉल लीग खेल रहे हो ना, तो अपनी स्मॉल लीग की टीम में आप लोग किस प्लेयर को कैप्टन बना सकते हो और अपनी ग्रांड लीग की टीम में किस प्लेयर को पिक कर सकते हो ऐसा डिफरेंशियल पिक के तौर पे, और उसको अपनी टीम में वाइस कैप्टन या कैप्टन सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये सारी जानकारियाँ जो भी इस मैच से रिलेटेड है वो मैं आपको वीडियो के अंदर देने वाला हूँ बिल्कुल फ्री में। तो इसीलिए आपको वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है और पूरा देखना है अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हैं तो। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो मेरी फाइनल टीम होगी लाइनअप या टॉस के बाद, या जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा, वो टीम दोस्तों आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे। अभी के समय आपको बता देते हैं आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहें तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों में मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो बात करेंगे सबसे पहले यहाँ पे टीम डी ए टी की। तो इन्होंने अपना सीरीज़ का पहला मुकाबला कल खेला था और ये अपना पहला मुकाबला जीत भी गए हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात इनके लिए यहाँ पे रही है। अब मैं बात करूँ अगर इनके परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पे देखिए इनकी ओर से खबर अली खेलेंगे जो कि एक राइट हैंड बैट्समैन है और लेग स्पिन बॉलिंग कराते हैं। कल इन्होंने प्रॉपर चार ओवर की गेंदबाजी की, एक विकेट भी निकाला और अपनी टीम के लिए चौबीस रन भी बनाए। खुर्रम खान की मैं बात करूं, ये भी एक राइट हैंड बैट्समैन है और एक ऑफ स्पिनर है, लेकिन कल इन्होंने सिर्फ चौबीस ही रन बनाए थे, बॉलिंग नहीं की थी। बॉलिंग कर सकते हैं अगर किसी भी मैच में अगर आपको करते हुए दिख जाए तो चौंकिएगा मत, डोमेस्टिक मैचेस हैं, बॉलिंग करवा सकते हैं। इसके अलावा रविंद्रा की मैं बात करूं तो इन्होंने कल अट्ठावन रन बनाए थे और एक ओवर की गेंदबाजी की थी जहां पर इनको विकेट नहीं मिला था। Zeeshan Maqsood left hand batsman है और ये भी एक काफ़ी अच्छे गेंदबाज हैं, स्पिनर हैं। इन्होंने भी कल पैंतीस रन बनाए थे और चार ओवर की प्रॉपर गेंदबाजी की थी और इनको भी दो विकेट मिल गए थे। सचिन के जागरा, ये भी काफ़ी कमाल का प्लेयर है, काफ़ी अच्छा तेज़ गेंदबाज है। इसने भी दोस्तों तीन ओवर की गेंदबाजी की थी और तीन विकेट अपनी टीम के लिए निकाले थे। उबैदुल्ला की बात करूं तो दोस्तों ये एक राइट हैंड बैट्समैन है और राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कराते हैं। इन्होंने भी दोस्तों कल तीन ओवर की बॉलिंग की, एक विकेट निकाला और अपनी टीम के लिए पाँच रन भी बनाए। चमिंदा लकमल की मैं बात करूं दोस्तों, जो कि एक लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलर हैं, इन्होंने कल बॉलिंग बिल्कुल भी नहीं की और ना ही अपनी टीम के लिए रन बनाया।
सुल्तान अहमद की मैं बात करूं जो कि विकेट कीपर हैं और राइट हैंड बैट्समैन हैं, इन्होंने 10 मैच में छियानवे रन बनाए हैं। कल इनको परफॉर्म करने का मौका नहीं मिला था। अमरप्रीत सिराहा की बात की जाए तो इन्होंने प्रॉपर दो ओवर की बॉलिंग की, इनको भी विकेट नहीं मिले। एन प्रसाद की मैं बात करूं, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, लेग स्पिनर हैं, इनको भी कल कुछ भी खास करने का मौका नहीं मिला था। बाकी दोस्तों यहाँ पे आपके लिए वाई अश्विन पांड्या की पिक है जो कि एक लेग स्पिनर है। इन्होंने दोस्तों कल तीन ओवर की गेंदबाजी की थी और अपनी टीम के लिए दो विकेट निकाले थे। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो टीम DAT है इनकी ओर से आपके लिए देखिए यहाँ पे खबर अली इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, इंटरनेशनल टीम का हिस्सा है तो आप समझ सकते हैं किस लेवल का प्लेयर होगा। बाकी आपके सामने जिसन मकसूद इंपॉर्टेंट रहेंगे, सचिन के जागरा इंपॉर्टेंट रहेंगे, उबैदुल्ला इंपॉर्टेंट रहेंगे और नीचे से आपके लिए यहाँ पे अश्विन पांड्या इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो पांच प्लेयर हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं टीम DAT की ओर से। बात की जाए टीम BOB की ओर से तो उनकी ओर से आपको हमद इरफा, इफराक खेलते हुए नजर आएंगे जो कि एक राइट हैंड बैट्समैन है। सात मैच में एक सौ तैंतीस रन इनके नाम है, एवरेज बाईस की है। पृथ्वी माही मच्छी मच्छी की मैं बात करूं जो कि अपनी टीम के कैप्टन है, सत्रह मैचेस में पाँच सौ पचहत्तर रन पाँच विकेट हैं, यानी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, तो एक अच्छी पिक है आपके लिए, तो पिक ज़रूर करिएगा। आकिब इलियास की मैं बात करूं, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट हैंड मीडियम बॉलिंग कराते हैं, चार मैच खेले हैं, चौरासी रन बनाए हैं और पाँच विकेट निकाले हैं। अजय लशेता की मैं बात करूं जो कि एक लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और लेफ्ट आर्म स्पिन बॉलिंग करा सकते हैं। इन्होंने दोस्तों यहाँ पे चौदह मैचेस में दो सौ छः रन उन्नीस विकेट निकाले हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, स्टार प्लेयर है, पिक करके आप लोग ज़रूर चलिएगा। अदनान सुलेहरी की बात की जाए तो ग्यारह मैचेस में एक सौ उन्नीस रन है, ठीक ठाक रिकॉर्ड है, तो आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज चाहो तो ड्रॉप कर कर भी चल सकते हो। सुफियान महमूद की मैं बात करूँ, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं, तीन मैच खेले, उन्नीस रन बनाए और अपनी टीम के लिए एक विकेट भी निकाला है। अब्दुल रऊफ की मैं बात करूं, विकेट कीपर हैं और राइट हैंड बैटिंग करते हैं, दो मैचेस में तिहत्तर रन इनके नाम है। फवाद अली की मैं बात करूं, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलिंग कराते हैं, ग्यारह मैचेस में पचपन रन है इनके नाम और ग्यारह विकेट हैं और देखे जाएँ तो पैंतीस ओवर की गेंदबाजी इनके नाम। दोस्तों शहबाज शाह की बात की जाए तो एक मैच खेले हैं, दो विकेट निकाले हैं और एक ओवर की गेंदबाजी है। और यहाँ पे सिद्ध मेहता की मैं बात करूँ, ये भी एक राइट हैंड बैट्समैन है, इन्होंने दोस्तों आठ मैचेस में छब्बीस रन तीन विकेट निकाले हैं और चौदह के आसपास ओवर की बॉलिंग की है। बिलाल शाह की मैं बात करूं, राइट हैंड मीडियम बॉलर है और डीडी का इसका रिकॉर्ड मैं आपको बता रहा हूं, पाँच मैच में चार विकेट निकाले हैं। तो अगर बात की जाए टीम यहाँ पे BOB की, तो उनकी ओर से आपके लिए यहाँ पे देखिए पृथ्वी मच्छी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपके लिए अजय लछेता इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी जब आप नीचे की ओर आएंगे ना तो आपको यहाँ पे फहाद अली की इंपॉर्टेंट पिक देखने को मिलेगी और यहाँ पे बिलाल शाह भी शायद आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो आप जब देखेंगे ना कि BOB की टीम के पास काफ़ी अनएक्सपीरियंस्ड प्लेयर हैं या फिर ऐसे प्लेयर हैं जिनका रिकॉर्ड उतना कुछ खास नहीं है, तो आज भी हो सकता है कि team DAT one sided इस मुकाबले को विन कर जाए। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको अभी तक वीडियो के अंदर जो भी मैंने जानकारी दी होगी जो भी मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी होगी वो आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो फटाफट से एक लाइक वीडियो को कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार हमारे चैनल की वीडियोस को वॉच कर रहे हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लें। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो मेरी फाइनल टीम होगी आफ्टर लाइन पे टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी, जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा, वो टीम दोस्तों आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे। अभी के समय आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से जुड़ना चाहें तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं ऐप की ओर, जहाँ पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं। तो अगर मैं बात करूँ विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो आपके सामने अब्दुल रऊफ़ की पिक है और आपके सामने सुल्तान अहमद की पिक है। तो इन दोनों पिक में मैं यहाँ पे अब्दुल रऊफ़ के साथ जाऊँगा। आप चाहो तो सुल्तान अहमद के साथ जा सकते हो। मैं आपको फिर से बता देता हूँ, मेरा फोकस ऑलवेज यहाँ पे सिलेक्शन के ऊपर कभी भी नहीं रहता। मैं स्टैट्स के ऊपर बिलीव करता हूँ, तो यहाँ पर मैं अब्दुल रऊफ़ को एज अ विकेट कीपर अपनी टीम में पिक करके चलूँगा। अगर आप सेफ जाना चाहें, रिस्क लेना नहीं चाहते, तो आप यहाँ पे एस अहमद को पिक करके चल सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में दोस्तों यहाँ पे के खान आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ए इलियास इंपॉर्टेंट प्लेयर है, मैं इनको पिक करूँगा और यहाँ पर आल रविंद्रा को पिक करूँगा। आप चाहो तो यहाँ पे आल रविंद्रा की जगह पे इरफाक को पिक कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो यहाँ पे आकिब इलियास की जगह पर भी इरफाक को पिक कर सकते हो, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। लेकिन अभी के लिए यहाँ पे जो तीन इंपॉर्टेंट बैट्समैन है यहाँ पर ए खान, के खान, ए इलियास और अल रविंद्रा, मैं इन्हीं के साथ जाऊँगा। बाकी अगर मुझे लाइनअप के बाद लगा कि मुझे अपनी टीम में यहाँ पे पिक करना चाहिए एच इफराक को, तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगा कि आप इनको पिक करें या ना करें। ऑलराउंडर सेक्शन से जिसन मकसूद इंपॉर्टेंट है। दूसरी पिक सामने आपके सामने आती है अजय लचेता की, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इसका रिकॉर्ड मैं आपको दिखाता हूँ एक बार फिर से अजय लचेता का। तो यहाँ पर आप देखिए कि चौदह मैचेस में दो सौ छः रन और उन्नीस विकेट इनके नाम है। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, ड्रॉप करना बिल्कुल भी सेफ नहीं रहेगा, तो पिक करके चलेंगे। दूसरी पिक दोस्तों यहाँ पर एस कुमार जागरा की है और तीसरी पिक दोस्तों यहाँ पे के अली की है। इसके अलावा एक और प्लेयर मुझे यहाँ पे इंपॉर्टेंट नज़र आया यहाँ पे पी मची, लेकिन इसको हम लोग पिक नहीं कर सकते और अपोनेंट के पास भी नहीं होगा। ये almost head to head teams में तो मान के चलिए नहीं होगा, लेकिन ग्रैंड लीग की टीम में आप चाहें तो उनको अपनी टीम एक दो टीम में रख लीजिएगा। किसकी जगह पे? एस कुमार जागरा की जगह पर इनको रख लीजिएगा। बाकी के अली को भूल कर भी मत ड्रॉप करना, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बॉलिंग की मैं बात करूं तो यहाँ पे आपके लिए बिलाल शाह इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया था। दूसरी इंपॉर्टेंट पिक उबैदुल्ला की और तीसरी इंपॉर्टेंट पिक वाई अश्विन पांड्या की है।
तो देखिए यहाँ पे जो टीम है DAT, वो एक स्ट्रॉन्ग टीम है, क्योंकि इंटरनेशनल प्लेयर्स जो है ना वो मान के वो इस टीम में प्ले कर रहे हैं, तो इसी कारण से मैंने इनकी टीम से सात प्लेयर लिए हैं। और दूसरा रीज़न ये है कि ये अपने टूर्नामेंट का पहला मुकाबला खेल भी चुकी है और जीत भी चुकी है, तो काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट इनके अंदर है। और जबकि BOB अपनी टीम अपने इस टूर्नामेंट का पहला मैच खेलने वाले हैं, तो इसीलिए मैंने सात और चार का कॉम्बिनेशन बनाया है। प्रीव्यू की बात की जाए तो मैंने one wicket keeper, three batsman, four allrounders, three bowlers का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। तो अगर बात की जाए विकेट कीपिंग सेक्शन से, मैंने ए रॉफ को ऐसा विकेट कीपर पिक करके रखा है जो कि टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी करेंगे और विकेट कीपिंग करेंगे। बैटिंग सेक्शन से दोस्तों के खान को पिक करके रखा है, ए इलियास को पिक करके रखा है और यहाँ पे अल रविंद्रा को पिक करके रखा है। ऑलराउंडर सेक्शन से दोस्तों यहाँ पर मैंने लछेदा को पिक करके रखा है जो कि इनकी टीम का मेन प्लेयर है। आप इसको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। जे मकसूद को पिक करके रखा है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। के अली को पिक करके रखा है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे एस कुमार जागरा को रखा है, ये भी अपनी टीम के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर की भूमिका निभा सकते हैं। बाकी बात की जाए बॉलिंग की, तो यहाँ पे बी शाह को रखा है, उबैदुल्ला को रखा है और यहाँ पर हमने वाई अश्विन पांड्या को रखा हुआ है। अगर बात की जाए कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की, किस प्लेयर को कैप्टन एंड किस प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाएं, तो कैप्टन जिसन मकसूद को बनाएंगे, वाइस कैप्टन यहाँ पे के अली को बना सकते हैं। आपके सामने ये लछेता की पिक है, आप इनको बना सकते हैं। बाकी मेरे कैप्टन यहाँ पे जे मकसूद और वाइस कैप्टन यहाँ पे दोस्तों के अली रहने वाले हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं अपनी टीम को सेव कर लेता हूँ। आप लोग हमारी इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लें, इसका प्रीव्यू ले लें और जहाँ पर भी आपका इन्वेस्टमेंट रहे वहाँ पे जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। सेम टीम के साथ दोस्तों मैं स्मॉल लीग और हेड टू हेड कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने वाला हूँ और आप लोग भी जाके हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हो। बाकी अगर हमारी इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं खेला आफ्टर लाइन है टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूँगा वो टीम दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अभी के समय आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन है और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग अगर हमारे चैनल से जुड़ना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।